बिस्मिल्ला हिर्राह्मान रहीम, स्सलाम उलेकुम, आज हम स्पाइसी चिकन सेंडविच त्यार करेंगे, इसके लिए देर पाव बॉर्नलेस चिकन लिया है, चीज हाफ कपली है, एक मीडियम ब्यास स्लाइस में कटा हुआ, दो सब स्मिर्चें परीक कटी हुई, शेमला मिर्च तर्म्याने साइस की इसकी भी कटिंग कर ली है, सिर्का वंटी स्पून, वंटी स्पून तंदूरी मसाला, वंटी स्पून सुखा पिसावा धनिया, वंटी स्पून सॉल्ट आप अपनी मर्जी के मताबिक कर लीजिए, हाफ टी स्पून काली पिसी हुई वंटी स्पून लेसन पाउडर और वंटी स्पून सपैज जीरा सैंड्विच प्लेट के चार स्लाइस लिए हैं सब चीजे तयार हैं जले स्पाइसी सैंड्विच बनाना शुरू करते हैं एक पैन में हाफ कप ओयल शामिल करेंगे ओयल गरम हो गया है इसमें जीरा और लेसन पाउडर शामिल कर देंगे इसको थोड़ा सा फ्राइ कर दे के बाद इसमें चीकन शामिल कर देंगे इसको पांच मिनिट फ्राइ कर देंगे पाट मिनट इसको प्राए कर लिया है अब इसमें हाफ कप पानी शामिल करके ठोड़ी देर के लिए धक कर रख देए लोफ लेम पर इसको दस मिनट के लिए धक के रख दिया है अब इसमें शिमला मिर्च शामिल करती है प्याद भी शामिल कर दिया है सब्स मिर्चें चिली गार्डिक सॉस तमाटो केचप भी शामिल कर दी है केचप पी शामिल कर दी है और अब सिर्का भी शामिल कर दिया है सोया सौस पी शामिल कर दिया अब तमाम मसाले शामिल कर देंगे इन सब चीज़ों को अच्छा सा फ्राई कर देंगे सबसे पहले ब्रेट पर चिकन लगा लिया है चीज भी लग चुकी है अब इसके उपर दूसरा स्लाइस रखते के ग्रिल पैन में बटर को लगा लिया है लो फ्लेम पर इसको फ्राई कर लेंगे बटर को स्लाइस के उपर भी लगा लेंगे फ्लेम को लो ही रखना है एक साइट से सेंडविचे त्यार हो चुके हैं